हेलो मेरा नाम डॉक्टर दिपक केड़कर है मैं एक मनोविकार दन्या सम्मोन दन्या नशामुकी दन्या और सेक्सोलोजिस्ट हूं मैं NLP टेनर भी हूं और ये कोछ हूं आज मैं आपको बताने वाला हूँ पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसॉर्डर के वाले में पोस्ट क्या होता है कि साथ है कि मन सब्सक्राइव ह जाता हैं और वो हादसा होने के बाद में उसके मन की उपर बहुत बड़ा इफेक्ट हो जात है और उसको मांसिक तकलीब, मांसिक तनाव, मांसिक बिमारी आ जाती है मतलब उसको जो ट्रामा बैटता है, मांसिक आघात उसके वज़े से उसको जो बिमारी आती है उसको बहुते है पोस्ट्रामेटिक स्ट्रेस डिसॉर्डर तो ट्रामा मतलब कहोंसे किस तरह के ट्रामा या जा कोई रेब हो गया बॉब ब्लास्ट होगा या भुकम होगा या बार आई या टेर्रीस्ट अटैक हुआ या कोई बड़ा इंसिडेंट और बहुत बड़ा एक्सिडेंट हुआ या घर के बहुत ही महत्वक्य विक्ति की या एकदम अच्छानक सी डेथ हो गई तरह कुछ भी ट्रामा मांसिक ट्रामा ऐसा हो जाता है या कई अटेक हो गया चोरू ने अटेक किया तो वह ट्रामा होने के बाद में युक्ष्ट उपर और बीमारी आती है उसको बहुते हैं पोस्त्रामानिक स्ट्रेस डिस्वाट यह कुछ लोगों के मन में 22 गंटे तक यह चलता है मतलब तक्लीफ होती है उसको बहुते हैं अक्यूट स्ट्रेस रियक्शन है कि तो मघतर खंदे में अच्छा होया तो कोई प्राब्लेम ने उसको को जरुवे लोग की और मघतर समय के बाद में भी उघो नकलीव पार हो सपंदे में भी वह एकदम उड़ बाता है lagi और नहीं तो फिर उसको फ्लैश बेकां मतलब दिन में उसको पुरी घटन से सामने तीजिकेंगे सिरींगे और लिए जब दिखेंगे उसको वह रसाcka से वह जाएंगा और लिणा असको तकलिफ होना से सुरूर हो जाएंगे तो यह फ्लैश बैक होता है या उसको नाइट मेरा दे उसमें उसको बहुत बड़ी मतलब ऐसी बहुत ट्रेमर्स है या हाथ कपकमाना बहुत पसी ना आना घबरहाट बेचेनी और ऐसा उसको लगता कि अब अभी अपन मर जाएंगा ऐसा उसको लग जाता है वले इतना बहुत बड़ी तकलिफ उसको हो किसमें यह बाद्रहंते के बाद में खोशू है मतलब एक महना देडर महना दो महने शुरूआच चालूए मतलब शुरूद यह ना जलोए तो इसको ट्रिटमेंट करनेये ज़़रत है इसमें दावे यह काम मैं आती है मान्सीख मन शान्त करने की डवाई हैं अ कि शाइको त लग बुरी यारदाश जो है वह वाशाउट करना निकाल देना तो बैड मेमरी वाशाउट का जो exercise sixteen algum का ऊसमें इंकर आता है है या उसमें अंगरिंग का एगनिक से वह काम में आते हैं एसे अलग-अलग NLP के तेकनिक का में आते हैं जिसको उपयोग करके इसमें सायदा होता है सम्मोन के माध्यम से उसको वो मेमरी की याद दिलाना रिलाक स्टेट में रिलाक सेशनमें और विजयलाईजेशन और इसलिंग करना इसलिंग करना दबाई देना वेक्ति कुछ दिनों में अच्छा होwow जाना है बस अभी के लिएंग काफी है आपके संपर्ग में कोई वेक्ति आते हो असे कि जिनको ऐसी भीमारी है या जिनको ऐसे कोई बहुत बड़े ट्रामा से वो निकले है और उनको भी तकलिफ हो रही है तो जरूर इनको ये वीडियो शेर कीजिएगा उनको काम में आएंगा आपको अच्छा लगाता आप जरूर सब्सक्राइब करो लाइक करो शेर करो थैंक यू वेरे मच